हेलो बच्चों, अ वेरी गुड मॉर्निंग। जैसा कि आपको थंबनेल से पता चल गया है कि आज की क्लास है क्या साइंटिफिक नेम, वैज्ञानिक नाम। ठीक है, पैरामेडिकल में एक बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट topic रखता है वैज्ञानिक नाम, जिसमें से आपको लगभग एक सवाल हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा। ठीक है, हर बार एग्जाम में इससे एक से दो सवाल, एक एनिमल्स का नाम, एक पौधे का नाम या फिर किसी फसल का नाम जरूर एग्जाम में देता है। ठीक है, हमेशा कहा है कि एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। तो क्या सभी बच्चे तैयार हैं आज की क्लास के लिए? Neha Kumari, a very good morning. Pooja Madheshiya, good morning ma'am ji, good morning Pooja. Menka Sinha, good morning. Anshu Kumari, a very good morning. Deepak Kumar, hello ma'am, good morning ji, good morning Deepak. Uh, Anuradha, good morning ma'am, good morning Anuradha. Lavkush, good morning. चलिए, I think आप सभी लोग तैयार हो। हमें लग रहा है कि सभी बच्चे तैयार हैं पढ़ने के लिए। तैयार हो ना? फटाफट बताइए। Yes ma'am, we are ready, हम तैयार हैं, हम बिल्कुल तैयार हैं साइंटिफिक नेम देखने के लिए कि आखिर देखो, जैसे देखो आप, आ, किसका नाम ले लो, कौवा का नाम ले लो, कौवा हटाओ, कोयल का नाम ले लो। हम लोग कोयल कहते हैं, गुजरात में उसको कोकिल कहा जाता है, कहीं पर उसको नाइटिंगल कहा जाता है। यानी क्या है, हर जगह पे उसके अलग-अलग नाम है। अब लोग परेशान कि अरे हमारे यहाँ कुछ बोला जाता है, इसके यहाँ कुछ बोला जाता है, इसका कोई फिक्स नाम होना चाहिए। तो इसको देखते हुए साइंटिस्ट ने क्या किया, साइंटिफिक नेम का निर्माण किया, ताकि हर नाम बदल सकता है लेकिन साइंटिफिक नेम इंडिया में भी वही है, गुजरात में भी वही है, पाकिस्तान में भी वही है और अमेरिका में भी वही है। यानी हर जगह साइंटिफिक नेम बिल्कुल सेम होते हैं। ठीक है, बिल्कुल क्या मिलेंगे आपको, सेम मिलेंगे, याद रखिएगा। ठीक है, ठीक है, तो आइए एक एक करके धीरे धीरे हम लोग क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे एक एक जानवर का वैज्ञानिक नाम पढ़ना। वैज्ञानिक नाम अब हम एक एक करके पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आपके पास एग्जाम्पल आता है आधुनिक मनुष्य का। कोई बच्चा जिसको पता हो आधुनिक मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? आधुनिक मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, कौन बच्चा बताना चाहेगा? ठीक है, फटाफट बताइए, कितने बच्चे हैं जो कह रहे हैं मैम हमें आंसर पता है, हमें आंसर पता है, ये बात कितने बच्चे बोल रहे हैं ये हमको बताओ। देखो मनुष्य का तो हर बच्चे को याद होना चाहिए, हमें जहां तक लग रहा।
होमो सेपियंस, बहुत बढ़िया, ठीक है, बिल्कुल सही करेक्ट आंसर है होमो सेपियंस। ठीक है, याद रखिएगा मनुष्य का जो साइंटिफिक नेम, वैज्ञानिक नाम होता है वो होमो सेपियंस। आप सोचोगे एग्जाम में मनुष्य का पूछेगा तो इतने लल्लू पल्लू तो हो नहीं तुम लोग, ठीक है, कि आपसे इतना इजी पूछ ले, ठीक है, इतना भी इजी पैरामेडिकल को मत सोचना कि एग्जाम में आपको पूछ लेगा मनुष्य का, ठीक है, वो आपसे जब भी पूछेगा मनुष्य का तो बहुत कम चांसेस है, ठीक है, बहुत कम चांसेस है पूछने का। तो आइए एक एक करके जिनके जिनके अभी तक में पूछा है वो सारे हम लोग पढ़ लेते हैं। तो डाल दीजिए scientific name of animals, scientific name of animals कौन कौन से हैं, ठीक है, साइंटिफिक नेम ऑफ एनिमल्स एक एक करके। सबसे पहला जो आपका पूछा है चींटी का, ठीक है, सबसे पहला आपका है एंट। एंट मतलब चींटी। चींटी का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, याद रखना है फॉर्मिसिडे, ठीक है, याद रखना है फॉर्मिसिडे, ये कंप्लीट। ठीक है, कोई पूछे चींटी का वैज्ञानिक नाम क्या है तो याद रखना है फॉर्मिसिडे, ये आपका चींटी का वैज्ञानिक नाम है। ठीक है, किसी बच्चे को चींटी का नहीं याद था, हमको पता है। ठीक है, दूसरा, दूसरा है अरेबियन कैमल। क्या किसी बच्चे को पता है अरब में जो ऊंट पाए जाते हैं उनका वैज्ञानिक नाम क्या है? अरेबियन कैमल का वैज्ञानिक नाम क्या है, याद रखना कैमलस, क्या नाम है, कैमलस ड्रोमेडेरियस। अब कुछ बच्चे बोलेंगे मैम हिंदी में लिखवाइए, वैज्ञानिक नाम हिंदी में नहीं होता, ठीक है, याद रखना आप हिंदी में इसी चीज को लिख सकते हो लेकिन हिंदी में नाम नहीं, आपको यही बोलना है कैमलस ड्रोमीडेरियस, ये नाम याद रखना है। कोई पूछे अरेबियन कैमल का साइंटिफिक नेम क्या है, याद रखना आप कैमेलस ड्रोमीडेरियस। क्लियर दीपक मौर्य? हिंदी में बच्चा साइंटिफिक नेम आपको देखने को एग्जाम्पल में भी नहीं मिलेगा, ये इंग्लिश में ही मिलेगा, ठीक है, ये सारे आपके इंग्लिश में ही मिलेंगे, लैटिन लैंग्वेज में लिखा जाता है, जिस भाषा में ये नाम लिखा गया उस भाषा को लैटिन भाषा कहा जाता है, ठीक है। तीसरा, तीसरा आपका देखो कौन सा है, चलो पहले आप इसका एक जगह स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो। अब आ जाओ अफ्रीकन एलिफेंट, अफ्रीका में पाए जाने वाले हाथियों को अफ्रीकन एलिफेंट, इसका क्या होता है? लोक्सोडोंटा, ठीक है, लोक्सोडोंटा। अगला, अगला है आपका चौथा चमगादड़, जिसको बैट कहते हैं, ठीक है। बैट का क्या होता है याद रखना, कीरोपेट्रा। क्या होता है? कीरोपेट्रा। ये आपका इंपॉर्टेंट है, बैट का बच्चा इंपॉर्टेंट है, इस पे स्टार लगाना है लगा लो। बैट का आपका एग्जाम में आ सकता है, याद रखना कीरोपेट्रा। क्या होता है? कीरोपेट्रा। क्लियर है? इंग्लिश में जल्दी याद होता है, हाँ जी, ये सब चीज इंग्लिश में जल्दी, जैसे होमोसेपियंस हिंदी में आपको दिक्कत होगा, इंग्लिश में आसानी से याद कर सकते हो। चींटी का फॉर्मिसिडे, आपका दूसरा अरेबियन कैमल का कैमलस ड्रोमिडोरियस, सी है अफ्रीकन एलिफेंट, याद रखना लोक्सोडोंटा, और आपका बैट का याद रखना है कीरोपेट्रा, ठीक है। ये सारे नाम आप याद कर लो। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पर, ठीक है। चार, चार हो चुका, पांचवा, पांचवा देखिए, पांचवा आपके पास दिया है बर्ड। जितनी भी चिड़िया होती है, चिड़िया को हम क्या कहते हैं याद रखना एव्स। इसीलिए जब आप, आप जाओगे एसएससी का एग्जाम देने, तो एसएससी में 2000 कितने में है, 17 में, 2017 में क्वेश्चन आया था कि बर्ड्स का साइंटिफिक नेम क्या होता है। कोई बच्चा पढ़ा नहीं था, आप आज पढ़ लो, बर्ड का साइंटिफिक नेम एव्स होता है, ठीक है। चिड़िया को हम एव्स के नाम से भी जानते हैं, ये चीज आप याद रखना। क्लियर? क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। आइए अगला देखते हैं। सिक्स्थ आपका क्या है? नेक्स्ट है आपका बकरी। बकरी का मतलब गोट। गोट का क्या नाम है याद रखना, कैपरा, कैपरा एई गार्गस, एगार्गस हिरकस, ठीक है। ये आपका बकरी का नाम है। बकरी को क्या बोलते हैं साइंटिफिकली? कैपरा एगार्गस आपका हिरकस, ठीक है, हिरकस ये इसका नाम है, ठीक है, ये इसका नाम है। चलिए अब आ जाओ काला चूहा। आपके घरों में ब्लैक रेट पाया जाता है, एकदम काला चूहा, ठीक है, जिसको हम लोग मुसहर भी कहते हैं कुछ लोगों को, ठीक है, कुछ चूहों को। ब्लैक रेट को क्या बोलते हैं? रेटस रेटस। देखो इसको कैसे लिखते हैं, ये कंफ्यूज करने वाला है, ये भी आपके एग्जाम में आएगा। देखो रेटस रेटस रेटस। अब सोच लो कि मैम इसमें अंतर क्या है। देखो जो पहला वाला रेटस है उसमें आर कैपिटल होगा, लेकिन जो दूसरा वाला रेटस है उसमें आर छोटा होगा। ये आपका ब्लैक रेट का क्या नाम है, साइंटिफिक नेम है, ठीक है। ब्लैक रेट का साइंटिफिक नेम पूछेगा तो याद रखना रेटस रेटस। अब आ जाओ आठवां।
आठवां है बफेलो, ठीक है। अगला है भैंस का, जिसको कहते हैं बफेलो, जिसका है बुबेलस, ठीक है, बुबेलस बुबेलिस, बुबेलिस। देखो इसमें भी सेम है, सब कुछ सेम है, बुबेलस है, यहाँ पर लिस, यू की जगह आई हो गया, ठीक है। बुबेलस बुबेलिस आपको याद रखना है किसका, भैंस का, ठीक है। ये आठ हो चुके। नवा, नवा आपका क्या है, बटरफ्लाई, ठीक है। बटरफ्लाई मतलब होता है तितली, बटरफ्लाई लिख दो यहाँ पर, बटरफ्लाई, जिसका नाम होता है रो पालोसेरा, ठीक है, याद रखिएगा बटरफ्लाई तितली जिसका नाम होता है रोपेलोसेरा। क्या नाम है, रोपेलोसीरा, ये आपका बटरफ्लाई का नाम है, ठीक है। टोटल कितने हो चुके हैं, नाइन्थ, अभी एनिमल्स का देख रहे हैं, नाइन्थ हो चुके, ठीक है, नाइन्थ हो चुके। दसवां आपका है बिल्ली, बिल्ली को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, कैट। कैट का याद रखना फेलिस कैटस, ठीक है, कैट का होता है फेलिस कैटस, इसको लिख लो एक जगह, फेलिस कैटस, ये आपका कंप्लीट। अब अगला है कोबरा। कोबरा का नाम सुने हो, बहुत खतरनाक सांप, ठीक है, इसका हर बच्चे को याद हो जाएगा, ये आप लोग हर बच्चा याद कर सकता है। कोबरा का साइंटिफिक नेम होता है नाजा नाजा, यानी केवल नाजा, ठीक है, कोबरा नाजा याद रखना है हर बच्चे को, ठीक है, हर बच्चे को ये याद रखना है, कोबरा मतलब नाजा, क्लियर है? ओके, अगला आ जाओ, अगला आ जाओ कॉकरोच। नेक्स्ट है आपके सामने कॉकरोच। कॉकरोच सभी अपने घरों में देखा है, कॉकरोच को हिंदी में भी कॉकरोच ही कहते हैं, तो मत पूछना कि हिंदी में इन महाशय को क्या कहा जाता है, ठीक है, क्या कहते हैं कॉकरोच को, कॉकरोच ही कहते हैं। इसका नाम किसी को पता है? इसका नाम होता है कॉकरोच का साइंटिफिक नेम ब्लैटोडिया, ठीक है, क्या नाम है, ब्लैटोडिया, ये है इनका नाम, ठीक है, ब्लैटोडिया ये आपके कॉकरोच का नाम है। किसका नाम है? कॉकरोच का नाम है। अगला है काऊ, गाय। गाय का नाम किसी बच्चों को पता है? ठीक है, काऊ का नाम किसी बच्चों को पता है तो बताओ, काऊ का नाम क्या होगा, काऊ का नाम क्या होगा ये किसी को पता है? बोस टॉरस, ठीक है, याद रख लीजिए, Bos, B O S, Bos taurus, T A U R O U S, ठीक है, बोस टॉरस, ये आपको याद रख लेना है, ये आपको क्या करना है, याद रख लेना है, बहुत अच्छा है। बोस टॉरस, आर यू एस कर लो, आर यू एस, ठीक है, ये आपका कंप्लीट, काऊ भी आपका कंप्लीट हो गया। आगे बढ़े, आगे बढ़ा जाए, डियर, हिरन। हिरन का किसी को पता है? हिरन का किसी बच्चे को पता है? सर्वेडे, ठीक है। हिरन का क्या होता है? सर्विडे, ठीक है। सर्वी लिख दो, सी ई आर वी आई, और फिर इसका लिख देना डी ए ई, डे, ठीक है। सर्विडे, क्लियर है, ये भी हो जाएगा। यस मैम, ठीक है, ये भी हो जाएगा। आगे बढ़ा जाए, और किसी बच्चे का अगर कोई बच्चा अपना पूछना चाहता है पूछ सकते हो, ये मत सोचना कि मैम बस अपना ही करवा रही, आप खुद से भी अगर हमसे कोई पूछना चाहते हो तो पूछ सकते हो, ठीक है। आइए अगला है एलिफेंट। एलिफेंट का बहुत इजी है, ठीक है। एलिफेंट का बच्चा बहुत इजी है, केवल एलिफेंट नाम उतार दो, एलिफेंट, ठीक है। बस ये देखो एलिफेंट का स्पेलिंग पूरा उतार दो पहले, एलिफेंट उतर गया, अब यहाँ पे कर दो एलिफेंटी और फिर इसका ये उतार दो डी ए ई, ठीक है, एलिफेंटिड, टी I D A E, ये हो गया आपका एलिफेंट का। ये किसका है? ये याद रखना, ये आपका एलिफेंट का है। एलिफेंट भी आपका क्लियर हो गया, क्लियर है, ओके। अगला है डॉल्फिन। डॉल्फिन जानते हो? डॉल्फिन सभी को पता है। इसका क्या है? Cetacea, C I T A C E A, ठीक है। ये सिटेशिया, क्या नाम है? सिटेशिया, ये इनका नाम है, हो जाएगा ये भी, ओके। अगला देखो फिश, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास मछली। मछली का क्या होता है? फिश का साइंटिफिक नेम याद रखना वर्टिब्रेट, ठीक है। क्या होता है? वर्टिब्रेट होता है। ये आपका किसका है? मछली का वर्टिब्रेट, ठीक है। यहाँ पे ब्राट ब्रेट इस तरीके से बी आर ए टी ए, ठीक है, वर्टिब्रेट। ये आपका क्या है? मछली का साइंटिफिक नेम है। क्लियर? सभी बताओ क्लियर है? हम्म, यस मैम क्लियर है। चलिए आगे बढ़िए। अच्छा चलिए आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट देखा जाए, देखो भारत के जो चीजें हैं, भारत के जो जानवर है उनका अलग नाम है। जो भारतीय गाय होता है उसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, उसका नाम है बॉस इंडिका। क्लियर? भारतीय गाय का, जैसे देखो इंडियन कोबरा, अगर देखो कोबरा नॉर्मल कोबरा आपको देगा तो आप नाजा करोगे, लेकिन जब बात हो जाएगा इंडियन कोबरा का तो नाजा नाजा करोगे, ठीक है। देखो भारतीय का जब बात होगा तो सब कुछ बदल जाएगा, ठीक है। इंडियन कोबरा, अगर इंडियन कोबरा आपको लिखकर पूछे कि इसका साइंटिफिक नेम क्या होगा तो याद रखना नाजा नाजा। क्या होता है? नाजा नाजा। ये पूरा चेंज हो जाएगा, ये पूरा का पूरा क्या होगा? चेंज हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। फिर मत बोलना कि मैम बताई नहीं। क्लियर है? हाउस फ्लाई, ठीक है, घरों में जो मक्खियां घूमती हैं उनका नाम किसी को पता है? ठीक है, फटाफट किसी बच्चे को पता है हाउस फ्लाई? हाउस फ्लाई का क्या नाम होगा?
मस्का डोमेस्टिका, ठीक है, ये हर बच्चे को पता होना चाहिए। मस्का डोमेस्टिका ये आपका क्या है? मक्खी का, ठीक है, मक्खी का क्या है? ये आपका साइंटिफिक नेम है, मक्खी का साइंटिफिक नेम है ये। क्लियर है सभी को? सभी बच्चे बताओ क्लियर है? Yes ma'am. अच्छा, हिप्पोपोटेमस, ठीक है, एक और नाम है बड़ा अच्छा, हिप्पोपोटेमस, यानी आपका जो बड़ा सिंहवा होता है उसी को बोलते हैं ना गेंडा को, हिप्पोपोटेमस। हिप्पो हो गया, उसके बाद पोटेमस, इसका नाम पहले तो इसी को उतार दो। पहले क्या करना है आपको, इसी को उतार देना है। दिख रहा है सभी को? दिख रहा है, ठीक है। हिप्पोपोटेमस को ही पूरा उतार दो, हिप्पो, हिप्पो के बाद फिर पोटेमस, हिप्पोपोटेमस, और फिर लास्ट में आपको चिपका देना है क्या? लास्ट में आपको एम्फीबियस चिपकाना है, ठीक है, एम्फीबियस चिपका देना है, हिप्पोपोटेमस एम्फीबियस, एम्फीबियस ये आपको इस तरीके से लगा देना है। हिप्पोपोटेमस एम्फीबियस ये आपको इस तरीके से लगा देना है। सभी बच्चे बताइए, हो जाएगा सभी से? यहां तक सभी को क्लियर है? क्लियर है, ठीक है। एक लॉयन का, लॉयन का किसी को पता है? लॉयन को किसी का पता है? मैम जी मेढक का, अच्छा हाँ मेढक रह गए ना, मेढक अभी बता रहे, मेढक अभी बता रहे, अभी इसका बताओ, लॉयन का पता है? लॉयन का किसी बच्चों को पता है? फटाफट, ठीक है। अब देखो जल्दी जल्दी खत्म करना है, अब जल्दी जल्दी हम लोग स्टार्ट करेंगे। लॉयन का किसी बच्चों को पता है? नहीं पता? आइए, ठीक है, लॉयन का लिख देते हैं। लॉयन का होगा, लॉयन का डेफिनेशन है, और डेफिनेशन कह रहे हैं, साइंटिफिक नेम है पांथेरा लियो, ठीक है। लॉयन का याद रखना है पांथेरा लियो, ये क्या है? साइंटिफिक नेम है। Indian cobra Naja naja, house fly Musca domestica, hippopotamus hippopotamus amphibius और लॉयन का पैंथेरा लियो, ये आपको याद रख लेना है। आइए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आपका आएगा मॉस्किटो, मच्छर, ठीक है। देखो हाउस फ्लाई का डोमेस्टिका इंडिकस हम बताए थे, लेकिन अब मच्छर की बात आ चुकी है। अब किसकी बात आ चुकी है? मॉस्किटो यानी मच्छर, और इसका याद रखना क्यूलिसिडे, ठीक है, क्यूलिसिडे ये क्या है? मॉस्किटो का है। आगे आ जाओ लिजार्ड, लिजार्ड का मतलब होता है छिपकली, छिपकली का क्या होता है? स्क्वामाटा, ठीक है, स्क्वामाटा ये इसका है। क्लियर है? आगे आइए, नेक्स्ट है आपका पिकॉक। पिकॉक का मतलब मोर, मोर का क्या होता है? पावो, पावो क्रिस्टेटस, क्रिस्टेटस ये आपका पिकॉक का है। अगला पिग, पिग मतलब सुअर, सुअर का क्या होता है? सुस, ठीक है। अगला है रैबिट, रैबिट मतलब खरगोश, खरगोश का क्या होगा याद रखना, ओरी, ओरिक्टो लेगस क्यूनिक्यूलस, क्यूनिकुलस ये है, ठीक है। फिर नेक्स्ट आइए, अगला आ जाओ आप, टाइगर ले लो, ठीक है। नेक्स्ट टाइगर ले लेते हैं। टाइगर का याद रखना है पांथेरा टिग्रिस, ठीक है, पांथेरा टिग्रिस, पांथेरा टिग्रिस ये आपका टाइगर का, इस लॉयन का पांथेरा लियो था और इसका पांथेरा टिग्रिस है, ठीक है। ये क्या है, क्लियर है। फिश का नाम बताइए, फिश का नाम बता तो दिए, फिश का क्या होता है? वर्टिब्रेट, ठीक है, वर्टिब्रेट होता है, क्लियर, वर्टिब्रेट होता है, याद रखना, याद रखना, ठीक है। ये सब इजी चीजें हैं, ठीक है, इजी है। स्नेक का क्या होता है? कुछ बच्चे सांप का पूछ रहे हैं, सांप का होता है सर्पेंटिस, ठीक है, सांप का एक जगह लिख देते हैं यहीं पर। स्नेक का याद रखना सर्पेंटिस, स्नेक यानी सर्पेंटिस, ठीक है, क्लियर है। मेढक का आई थिंक राना टिग्नी, राना टिग्नीरा होता है ना, ना मेढक का ये होता है ना राना टिग्नीरा, कुछ गलत हो रहा है क्या? मेढक का साइंटिफिक नेम क्या होता है? सही बता रहे हैं, राना, वही ना राना टिगरीना, यही नाम हम आज तक शायद याद किए थे। हाँ, हम तो अपने जमाने में यही याद किए थे। तुम लोग बताओ करेक्ट बता रहे? फटाफट बताइए, अगर किसी को लग रहा है गलत है तो हमको बता सकता है, ठीक है। कहीं कहीं पर आपको एनूरा भी देखने को मिलेगा, राना टिगरीना और एनूरा ये देखने को मिलेगा। भारतीय जो मेढक है उसको हम लोग राना टिगरीना कहते हैं, ठीक है। और जो बाहरी मच्छर, बाहरी मेढक है जो हमारे देश में नहीं है, बाहर है, उनको एनूरा कहा जाता है। क्लियर है, एनूरा कहा जाता है। एक बच्चा पूछ रहा है क्या है, बिच्छू का साइंटिफिक नेम बताइए। हाँ, किसका है ये सवाल? अंशु कुमारी। अंशु का सवाल, इसका जवाब कोई दे सकता है? बिच्छू का वैज्ञानिक नाम, बिच्छू का आई थिंक कमेलियो, कमेलियोनिडे, ठीक है। इंग्लिश देखो, हिंदी में ना बड़ा अजीब है, अगर हिंदी में हम बिच्छू का नाम बताएं तो बहुत अ-, अजीब सा है, लेकिन वही अगर हमको हिंदी में इंग्लिश में लिखना हो तुरंत हो जाए, ठीक है। बिच्छू आपका है, बिच्छू का आप लिख सकते हो कैमेलियो, कैमेलियो निडे, ठीक है, ये है, ठीक है। ये आपका क्या है, बिच्छू का साइंटिफिक नेम है, ठीक है। बिच्छू का साइंटिफिक नेम ये होता है, क्लियर है।
ओके, और कोई बच्चा, और कोई सवाल मन में आपके, किसी के मन में उछल रहा हो, कूद रहा हो, पूछना चाहता हो? Yes ma'am, yes ma'am, clear है। ठीक है, यहाँ तक हमें लग रहा है सभी बच्चों को क्लियर होना चाहिए। नहीं क्लियर है तो कोई बात नहीं, हो जाएगा। ठीक है, क्लियर हो जाएगा। जितने भी आपके एग्जाम में आए थे वो सारे ही हमने करा दिए। एक डंकी गधा रह गया है, इक्वस असाइनस। ठीक है, डंकी रह गया है, गधा रह गया है, इसको भी लिख लो। ठीक है, ये भी एग्जाम में आता है, डंकी का भी एग्जाम में आया है। क्या आपको लिखना है? इक्वस असाइनस। ठीक है, E Q double U S, Equus, फिर लिख देना है अनाइस। ठीक है, ये इक्वस अनाइसस, ये आपको याद रखना है। हो जाएगा, सभी से हो जाएगा। स्पेलिंग में मिस्टेक हो गया है, असाइनस ये होता है गधा का। ठीक है, डंकी का, डं-, डंकी का साइंटिफिक नेम आपको ये याद रख लेना है। ठीक है, चलिए तो अब हम लोग पेड़ पौधों पर आ जाया जाए। जानवर, आई थिंक जानवर में अभी तक में जितने पूछे गए थे वो सारे ही हम करा दिए। ठीक है, जानवर में अभी तक में एग्जाम में जितने पूछे गए थे वो सारे करा दिए। ठीक है, अब जो बचा होगा वो इंपॉर्टेंट नहीं है, जितने भी इंपॉर्टेंट थे वो हमने करा दिए। ठीक है ना। अब, अब आगे बढ़ा जाए, तुम लोग बोलो जैसा बोलो आगे बढ़े। पेड़ पौधों को भी देख लिया जाए, कुछ पौधे भी हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, जैसे एप्पल का, बनाना का, मैंगो का, ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब आ जाओ common plant names and their scientific names. ठीक है, अगला हम क्या करने वाले हैं, कॉमन प्लांट, प्लांट्स के साइंटिफिक नेम्स देखेंगे। ठीक है, scientific name of plants, scientific, scientific name of, scientific name of plants. ठीक है, ये आपका अगला है। इसको पहले डब्बा में बंद कर दिया जाए। अब धीरे धीरे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एप्पल। ठीक है, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं एप्पल से। एप्पल का क्या होता है? मैलस डोमेस्टिका। ठीक है, एप्पल का याद रखना मैलस डोमेस्टिका ये नाम होगा। दूसरा है बैम्बू। बैम्बू का मतलब क्या होता है? बांस। ठीक है, इसका क्या होता है? बैम्बोसा, बैम्बूसा एरिडी, एरिडेनेरिफोलिया, फोलिया। ठीक है, याद रखना एप्पल का मेलस डोमेस्टिका, बैम्बू का है बैम्बूसा एरिडी नेरिफोलिया, ये आपका बैम्बू का है। तीसरा, तीसरा आम ले लिया जाए, नहीं बनाना ले लेते हैं, चलो केला ले लेते हैं। केला का क्या होगा? मूसा, मूसा पैरा डीसी का, डीसीआका, ठीक है। बनाना का याद रखना है आपको मूसा, मूसा पैराडिसियाका, ठीक है। ये आपका क्या है? तीसरा बनाना का, तीसरा क्या है? बनाना का। क्लियर है सभी को? चौथे पर अब आ जाओ, अब अगला आगे, अगला आ जाओ। ला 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 ला, ठीक है। चौथा ले लो कैरेट। कैरेट मतलब गाजर, ठीक है। कैरेट मतलब क्या होता है? गाजर होता है, जिसका याद रखना है डॉकस कैरोटा, डॉकस कैरोटा, ये आपको याद रख लेना है। किसका है? कैरेट का है। पांचवा, ठीक है, पांचवा आपको क्या याद रखना है? मैंगो याद रख लो। मैंगो का तो सभी बच्चों को याद होगा ना, मैग्नीफेरा इंडिका में भी यही होता है ना। हाँ, मैंगो का याद रख लेना, मैग्नीफेरा इंडिका, मैग्नीफेरा इंडिका, ये भी हो गया आपका कंप्लीट, ठीक है। छठा, सिक्स्थ कौन सा याद रखना है आपको? सिक्स्थ है आपका कॉटन। कॉटन भी एग्जाम में आ चुका है। क्या याद रखना है? गॉसी, गॉसिपियम, गॉसिपियम हर्बेशियम, हर्बेसियम, ठीक है, ये याद रख लेना है। फिर अगला है आपका ककम्बर। सातवां याद रखना है आपको ककम्बर। ककम्बर का याद रखना है आपको क्यूकिमिस, क्यूक्यूमिस सटाइवस, सटाइवस, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला आठवां आपको याद रखना है लेमन का। लेमन का क्या होता है? Citrus, citrus limonium, citrus limonium, ये होगा, ठीक है। फिर चलो I think ज्यादा इससे प्लांट से ज्यादा नहीं पूछा है अभी तक, ठीक है। प्लांट से अभी तक आपका ज्यादा नहीं पूछा है, जितना भी इंपॉर्टेंट था वो हम करा दिए। एक आपका चावल का रह, गेहूं का रह गया, सॉरी गेहूं का रह, किसी के बच्चे को पता है गेहूं का? किसी को पता है? ट्रिटिकम एस्टिवम, याद है वीट का? ट्रिटिकम एस्टिवम, यहाँ पे लिख देते हैं वीट। वीट मतलब होता है गेहूं, ठीक है, गेहूं होता है। गेहूं का क्या याद रखना है? गेहूं का याद रखना है ट्रिटिकम, मेरे साथ बोलेंगे तो आ भी जाएगा, ट्रिटिकम एस्टिवम। क्या है? ट्रिटिकम एस्टिवम, लिख लो तुम लोग, ट्रिटिकम एस्टिवम, ठीक है, एस्टिवम, ये आपको याद रख लेना है, ठीक है। ट्रिटिकम एस्टिवम याद हो जाएगा, याद हो जाएगा। अगला है तंबाकू। तंबाकू का किसी को याद है? तंबाकू का सबसे इजी है, ठीक है, हमको तो तंबाकू का बहुत पहले से याद है, ये वाला सबसे इजी लगा, ठीक है। निकोटीन, ठीक है, निकोटीनम टोबैको, बस वही है, ठीक है। निकोटीना टोबैकम याद रख लो, निकोटीना निकोटीना टोबैकम, टोबैकम, ये आपका क्लियर, ठीक है। वीट का ट्रिटिकम एस्टिवम, टोबैको का याद रखना है निकोटीना टोबैकम, निकोटीना टोबैकम। बताइए क्लियर है सभी को? सभी बच्चे जो देख रहे हैं वीडियो फटाफट बताओ, यहाँ तक क्लियर है आपको? किसी बच्चे को को, कोई डाउट? मैम एसएस लेना है। अंशु कुमारी जी आखिरी में, आखिरी में सभी का स्क्रीनशॉट लेने देंगे हम, ठीक है। लास्ट में आपको चिंता नहीं करना स्क्रीनशॉट के लिए, हम खुद दिला देंगे। क्लियर है? एक देखो, एक भारत में बहुत ज्यादा नीम का पेड़, आपको पता है नीम केवल भारत में पाया जाता है। नीम का जो पेड़ है वो केवल और केवल भारत में पाया जाता, बाकी किसी दूसरे देश में नहीं। नीम और तुलसी दो ऐसे पौधे हैं जो केवल भारत में ही आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो नीम का क्या किसी को साइंटिफिक नेम पता है? कोई बच्चा? देखो लास्ट में इंडिका रहेगा, क्योंकि इंडिया में हम बोले ना, इंडिया में है तो इंडिका, इंडिका तो हंड्रेड परसेंट डाल दो यहाँ पर। क्या क्या चीज पूछे थे? नीम, ठीक है। तो नीम में आपका लास्ट में लिख देना इंडिका, ठीक है, लास्ट में इंडिका। स्टार्टिंग, रुक जाओ पहले इसको सही करें, स्पेलिंग गलत हो गया, ठीक है। स्पेलिंग आपका होगा I N D I C A, ठीक है। इसके आगे लिखेंगे आजादी रक्ता इंडिका, ठीक है। आपका साइंटिफिक नेम क्या बन गया? आपका साइंटिफिक नेम आपके सामने आ गया। क्या है साइंटिफिक नेम नीम का? अजाडिरक्टा इंडिका। क्या है? अजाडिरक्टा इंडिका, ये याद रखना है, ठीक है। ओनियन का भी लिख लो, एलियम सीप, एलियम सेपा, ठीक है, एलियम लिख दो, एलियम सेपा। ये किसका है? प्याज का। प्याज यानी ओनियन। ओनियन का साइंटिफिक नेम क्या होता है? एलियम सेपा। ये देखो, ये कुछ इंपॉर्टेंट थे, ये सभी जितने भी हमने कराए हैं, ये आपको क्या देखने को मिला? इंपॉर्टेंट जितने भी पेड़ पौधे जंतु थे उन सभी का नाम हमने करा दिया, उन सभी का क्या करा दिए? नाम हमने करा दिया। I hope तुम सभी को ये सब कुछ क्लियर हो। क्लियर है ना? किसी बच्चे को कोई डाउट तो नहीं है? अच्छा, मुर्गी रह गया, ठीक है, मुर्गी रह गया, मुर्गी, यस मैम, हाँ ओके, मुर्गी रह गया, मुर्गी, मुर्गी, मुर्गियां कैसे बच गई? रुको उसको पहले लिख दिया जाए ना, बेचारी कट जाएगी, ठीक है। तो यहाँ डंकी वाला था मुर्गी, यहाँ पर लिख देते हैं हैन। हैन मतलब मुर्गी, याद है ना? हैन मतलब क्या होता है? मुर्गी होता है।
यस मैम। तो बताओ मुर्गी का क्या होगा? मुर्गी किसी को पता है? Gallus gallus domesticus, same spelling, बस आगे वाला बड़ा लेटर में, उसके पीछे वाला छोटा, गैलस गैलस डोमेस्टिकस, डोमेस्टिकस, ठीक है, घरों में पाने वाली है ना डोमेस्टिकस, ये आपका हो गया। ठीक है, मुर्गी का साइंटिफिक नेम याद रखना गैलस गैलस डोमेस्टिकस, ये आपका क्लियर है। अब आइए जल्दी जल्दी फटाफट क्या करते हैं, एक वन शॉट रिवीजन कर लेते हैं ताकि समझ में आ जाए आपको। ठीक है, यहां से हमने स्टार्ट किया। आधुनिक मनुष्य का बच्चा आपको याद रखना है होमोसेपियंस। जब भी बात होगी मनुष्य का, मनुष्य का याद रखना है होमोसेपियंस, भूल मत जाना, भूल मत जाना। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला है एंट का, चींटी का हमने क्या बताया, फॉर्मिसिडे। अरेबियन कैमल का क्या बताया, कैमेलस ड्रोमेडेरियस। तीसरा आपका अफ्रीकन एलिफेंट याद रखना लोक्सोडोंटा। फिर आपका है बैट यानी चमगादड़, इसका क्या है कीरोपेट्रा, क्या है कीरोपेट्रा, स्क्रीनशॉट मार लो आप लोग। ठीक है, फिर आगे देखिए, आगे है बर्ड, बर्ड मतलब चिड़िया, चिड़िया का एव्स, गोट मतलब बकरी याद रखना, कैपरा एगेरगस हीरस, आपका ये हिरकस, सॉरी गोट का याद रखना कैपरा एगेरगस हिरकस। ठीक है, फिर आपका सातवां है काला चूहा ब्लैक रेट, जिसका होता है रेटस रेटस। फिर आठवां है आपका बफेलो, बफेलो का मतलब भैंस, जिसका होता है बुबेलस बुबेलिस। ठीक है, ये क्या है बुबेलस है, फिर पीछे बुबेलिस है। आगे है नवा बटरफ्लाई, बटरफ्लाई का हमने याद करवाया आपको रोफेलोसेरा। ठीक है, याद रखिएगा रोफेलोसीरा ये आपका बटरफ्लाई का है। अगला है कैट, कैट मतलब बिल्ली, बिल्ली का याद रखना है आपको फेलिस कैटस, क्या याद रखना फेलिस कैटस। अब देखो आखिरी, अगर केवल आपको कोबरा दिखाई दे, सिर्फ और सिर्फ अगर आपको कोबरा मिल जाए, क्या सिर्फ और सिर्फ आपको कोबरा मिल जाए तो याद रखना नाजा, और अगर इंडियन कोबरा दिखे तो नाजा नाजा दो बार कर देना है। ठीक है, आगे कॉकरोच का क्या होता है ब्लैटोडिया। ठीक है, कॉकरोच का याद रखना है ब्लैटोडिया। काऊ का याद रखना है बोस टॉरस, अगर काऊ आपका दिया है केवल तो बॉस टॉरस, और अगर आपका क्या है इंडिया वाला इंडियन काऊ दे दे तो बॉस इंडिकस, ये याद रखना है। ठीक है, डियर का याद रखना है सर्विडे, एलिफेंट का याद रखना है एलिफेंटिडे, डॉल्फिन का याद रखना है सिटेशिया, फिश का याद रखना है वर्टिब्रेट। ठीक है, फिश का जो मछली का साइंटिफिक नेम होगा वो क्या होगा, वर्टिब्रेट होगा। क्या होगा याद रखना है वर्टिब्रेट होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला नेक्स्ट है हमारा इंडियन कोबरा। इंडियन कोबरा का हमने बताया क्या होता है, नाजा नाजा, ठीक है। फिर है आपका हाउस फ्लाई यानी आपका घरेलू मक्खी, जिसका याद रखना है मस्का डोमेस्टिका। फिर अगला है आपका हिप्पोपोटेमस, जिसको बोलते हैं हिप्पोपोटेमस एम्फीबियस, ठीक है। हिप्पोपोटेमस यानी गेंडा आपका, इसको क्या नाम है साइंटिफिक नेम, हिप्पोपोटेमस एम्फीबियस। फिर अगला है लॉयन। लॉयन का याद रखना पैंथेरा लियो, ठीक है। लॉयन का क्या होगा, पैंथेरा लियो, लास्ट में क्या है, लियो है, ये चीज याद रखिएगा। आगे है मॉस्किटो। मॉस्किटो मतलब मच्छर, मच्छर का क्या होता है, क्यूलिसिडे, ठीक है। मॉस्किटो यानी मच्छर, मच्छर का याद रखना है क्यूलिसिडे। लिजार्ड यानी छिपकली, इसे याद रखना है स्क्वामाटा। फिर पिकॉक मतलब मोर, मोर का याद रखना है पाइवो क्रिस्टेटस। फिर है पिग, पिग मतलब सुअर, इसका याद रखना है सुस। फिर है आपका रैबिट, रैबिट मतलब खरगोश, जिसका आपको हमने लिखवाया है ओरिक्टोलेगस क्यूनिकुलस, ठीक है। फिर आपका है टाइगर, टाइगर का देखो लॉयन टाइगर में पांथेरा बिल्कुल सही है, पैंथेरा, पैंथेरा लियो, ये है पैंथेरा टिग्रिस, ठीक है। आपका स्नैक, स्नैक का याद रखना सरपेंट्स। आगे बढ़ते बिच्छू, बिच्छू का याद रखना कैमेलियो, कैमेलियोनिडे, ठीक है, ये बोल सकते हो कैमेलियोनिडे। डंकी का इक्वस असाइनस, हैन मतलब मुर्गी, मुर्गी का याद रखना है गैलस गैलस डोमेस्टिकस, ठीक है, क्या गैलस गैलस डोमेस्टिकस। फिर नेक्स्ट है आपका साइंटिफिक नेम ऑफ प्लांट्स, यानी कुछ पौधों के साइंटिफिक नेम हमने कराए, जिसमें से पहला था एप्पल, एप्पल का आपको याद रखना है मेलस डोमेस्टिका। दूसरा है बैम्बो, बैम्बो का याद रखना है बैम्बूसा आर्डी नारिफोलिया। तीसरा है बनाना, बनाना का याद रखना है मस्का पैराडिसी के, या फिर आप आगे बढ़ो अगला है कैरेट, कैरेट का क्या है डॉकस कैरोटा। फिर है मैंगो, मैंगो का है मैग्नीफेरा इंडिका। फिर है आपका कॉटन, कॉटन का याद रखना है आपको गॉसिपियम हर्बेसियम। फिर सातवां है ककम्बर, ककम्बर का याद रखना है क्यूकिमिस स्केटिवस। फिर आपका लेमन है, लेमन का होता है सिट्रस लिमोनियम, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं वीट मतलब गेहूं, गेहूं का है ट्रिटिकम एस्टिवम। फिर आपका टोबैको यानी तंबाकू का निकोटीना टोबैकम। फिर आपके नीम का पौधे का है अजैरी, अजैडिरेक्टिया इंडिका। ओनियन का याद रखना एलियम सेपा, ठीक है, ओनियन का क्या है एलियम सेपा। ये आपका हो गया कंप्लीट, ठीक है। जितने भी अभी तक में आपके इंपॉर्टेंट जंतु आए थे, ठीक है, वो सभी जो आपके एग्जाम में अभी तक में आ चुके हैं वो सभी हम करा दिए, ठीक है। सारे के सारे हमने कोशिश किया कि आपको करा दें।
क्लियर है? आई होप तुम लोगों को यहाँ तक क्लियर हो। ठीक है, फॉक्स लोमड़ी का आपका वुल्पस वुल्पस होता है। ठीक है, लोमड़ी का जो बच्चे पूछ रहे हैं वुल्पस वुल्पस याद रख लो। ठीक है, लोमड़ी का क्या याद रखना है? लोमड़ी यानी फॉक्स का, फॉक्स का याद रखना है वुल्पस वुल्पस। ठीक है, दो बार वुल्पस वुल्पस कर लेना। ठीक है, ये आपका क्या है? लोमड़ी का है। ठीक है, किसका है? लोमड़ी का। क्लियर है सभी बच्चों को? क्लियर है। ठीक है, आई होप आप लोगों को यहाँ तक क्लियर है। किसी बच्चे को कोई डाउट? ठीक है, नाम पढ़ने में थोड़ा सा आपको दिक्कत होगा, ये बता देते हैं पहले ही, नाम पढ़ने में आपको थोड़ा सा दिक्कत होगा, लेकिन आप लोग अगर इसको दो से तीन बार पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा। ठीक है, समझ में आ जाएगा। चलो पहले यहाँ तक बताइए, क्या सभी को क्लियर है? चलो अब बताते हैं कल की क्लास में हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक है, कल की क्लास में क्या स्टार्ट होने वाला है एक बार उसकी भी चर्चा कर लिया जाए। ठीक है, बायोलॉजिकल साइंस का ही list of invention and discoveries. ठीक है, कल की क्लास के लिए आपको topic पहले से बता देते हैं। अब हम डेली आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट topic धीरे धीरे एक एक करके पढ़ाएंगे। आज आपका ये खत्म हो गया। ठीक है, साइंटिफिक नेम इससे ज्यादा नहीं पूछेगा। ये इतना अगर बच्चा तैयार कर लिए, कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम होगा तो उसमें भी सवाल इन्हीं से आएंगे। ठीक है, अगला है list of invention and discoveries. ठीक है, आपका अगला क्या है? List of invention and discovery biological field में। ठीक है, ये याद रखना किस फील्ड में, तो जीव विज्ञान के क्षेत्र में, बायोलॉजिकल फील्ड में आपका जितने भी इन्वेंशन हुए हैं, इन्वेंशन एंड डिस्कवरीज हुए हैं, उन सभी को आपको याद रख लेना है। ठीक है, ठीक है, ये आपको इतना तैयार कर लेना है। ठीक है, biological field list of invention and discoveries. ठीक है, यहां तक क्लियर है? फटाफट बताओ। ठीक है, कल की क्लास, कल आपको क्लास कब मिलेगा? कल इसी टाइम पर दस बजे आपको मेरी क्लास देखने को मिलेगी, जिसमें हम आपको अभी तक में जितने भी बायोलॉजी की दुनिया में खोज हुए हैं, ठीक है, जितने भी आपके साइंटिस्ट अपना योगदान दिए हैं, उन सभी का नाम, ठीक है, और उन सभी के डिस्कवरीज आपको कल की क्लास में देखने को मिलेंगे। ठीक है, कल की क्लास में आपको क्या है देखने को मिलेगा। क्लियर? जी बिल्कुल, ओके मैम। ठीक है, तो बहुत बढ़िया। अ, हिंदी क्या होगा मैम इसका? Discoveries, list of invention and discoveries, अभी तक में जितने भी आपको खोजे गए हैं उन सब की सूची। ठीक है, तुम लोग हमको हिं-, कभी हिंदी पढ़ाओ तो बोलेंगे अंग्रेजी में बताओ, फिर अंग्रेजी पढ़ाओ मैम हिंदी में बताओ। महान हो तुम लोग, कुछ नहीं हो सकता तुम लोगों का।
ठीक है, पशु पक्षियों के वैज्ञानिक नामों की सूची ये आप लोग कर चुके, ये आप लोग कर चुके। Yes ma'am, yes ma'am, yes ma'am. ठीक है, अब आविष्कारों और खोजों की सूची हम लोग कल पढ़ेंगे, हिंदी में आविष्कार और खोजों, ठीक है, आविष्कार और खोजों की सूची, आविष्कार और खोजों की सूची, ये हमारा कल का शेड्यूल है। ठीक है, सभी बच्चे कल ये वाली क्लास के लिए जरूर आए। और इसका पीडीएफ जो बच्चे बोल रहे हैं पीडीएफ नहीं मिला, पीडीएफ आपको मिलेगा रेशवा एकेडमी के ऐप पर। ठीक है, सभी बच्चे प्ले स्टोर से, प्ले स्टोर जानते हो, वहां से रेशवा एकेडमी ये ऐप आप क्या करो, डाउनलोड कर लो। और ऐप को डाउनलोड करके, रेशवा एकेडमी ऐप को डाउनलोड करके सिर्फ 299 पेमेंट करके आप हमारा Raceva Paramedical का न्यूली एकदम नया नया तगड़ेदार जोशीला जो बैच है, संघर्ष बैच, वो आपका क्या है, आ चुका है। ठीक है, याद रखिएगा, Raceva Paramedical सिर्फ और सिर्फ 299 में आप ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ 299 में आप ज्वाइन कर सकते हो। और बैच का नाम है संघर्ष बैच। ठीक है, आपको मेहनत करना सिखाएगा, आपके साथ मेहनत करेगी आपकी Raceva Paramedical की टीम। तो हर बच्चा जो गवर्नमेंट, ठीक है, जो चाहता है डॉक्टर बनने की सपना रखा है, जिसको डॉक्टर बनना है, वो संघर्ष बैच जरूर ज्वाइन करे। उसके अंदर संघर्ष करने की क्षमता, संघर्ष कैसे करना है, किस तरीके से करना है, इसके लिए गाइडेंस सब आपका Raceva Paramedical की टीम करेगी। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। अब हम आज के क्लास को यहीं पे समाप्त कर रहे हैं, पीडीएफ तुरंत लगवा देते हैं। ठीक है, क्लियर है? तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अब आपसे कल सुबह 10 बजे इन्वेंशन एंड डिस्कवरीज के साथ। पीडीएफ के लिए रेशवा एकेडमी जरूर विजिट करो, जल्दी से जाओ रेशवा एकेडमी ज्वाइन करो। और ज्वाइन करने के लिए जो भी बच्चे रेशवा एकेडमी ज्वाइन करना चाहते हैं, ठीक है, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो रेशवा एकेडमी को ज्वाइन करना चाहते हैं, करना चाहते हो ना? बोलो हाँ, यस मैम करना चाहते हैं। Yes ma'am, yes ma'am, yes ma'am, okay. चलिए मोबाइल नंबर लिख देते हैं जिस नंबर पे आप कॉल करके ज्वाइन कर सकते हो रेशवा एकेडमी को ज्वाइन, पैरामेडिकल ज्वाइन करने के लिए, nine six two one nine four eight zero two five. ठीक है, nine six two one nine four eight zero two five, इस नंबर पे कॉल करके आप Raceva Paramedical ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। ख्याल रखिए, मस्त रहिए, Raceva Paramedical से जुड़े रहिए। धन्यवाद।